आज के इस वीडियो में हम कुल छः प्रश्न के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। इस वीडियो का मेरा पहला प्रश्न रहेगा कि यदि आप लोग पुश्तैनी ज़मीन को पारिवारिक मौखिक बंटवारा किए हैं, पारिवारिक तौर पे मौखिक बंटवारा कर लिए हैं, तो ऐसे स्थिति में आप सर्वे का फॉर्म कैसे भरेंगे और उस ज़मीन का सर्वे कैसे होगा। और इस वीडियो का मेरा दूसरा प्रश्न रहेगा, यदि आपका पिताजी या दादाजी या फिर परदादा के नाम से कोई ज़मीन था और अब वो जीवित नहीं है और उसका ज़मीन में आप लोग जो है मतलब आपसी में पारिवारिक बंटवारा कर लिए हैं, तो ऐसे स्थिति में आप लोग के नाम से खाता कैसे खुलेगा, आप लोग के नाम से सर्वे के बाद जो खतियान तैयार होगा वो खतियान आप लोग के नाम से कैसे तैयार होगा। और मेरा तीसरा प्रश्न रहेगा, यदि कोई विवाद वाला ज़मीन है, कोई ज़मीन पे झगड़ा चल रहा है, काफ़ी लंबे समय से झगड़ा चल रहा है, तो उस ज़मीन का सर्वे आप कैसे करवाएंगे, इसका क्या-क्या प्रोसेस है। और अगला प्रश्न रहेगा मेरा इस वीडियो का, यदि आपके अंदर में कोई ज़मीन है, आप उस ज़मीन पे कब्जा किए हुए हैं, लेकिन उस ज़मीन का कोई भी कागजात आपके पास नहीं है, न तो केवाला है, न लगान रसीद है और कुछ भी नहीं है, तो ऐसे स्थिति में जो है उस ज़मीन का सर्वे आप कैसे करवाएंगे, वो ज़मीन का जो है खतियान आप अपने नाम से सर्वे में कैसे बनवा सकते हैं। और अगला प्रश्न रहेगा मेरा इस वीडियो का, यदि मान लीजिए आपका प्रॉपर्टी में कोई प्रॉपर्टी का कागजात में खाता संख्या गलत है या खसरा संख्या गलत है या फिर आपका नाम गलत है या फिर प्लॉट नंबर गलत है या फिर इसी प्रकार का और भी कोई गलती है, तो उसको आप सुधार कैसे करवा सकते हैं, उसका सर्वे आप कैसे करवाएंगे। और मेरा आखिरी प्रश्न रहेगा इस वीडियो का, यदि आपका कोई प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज नहीं हुआ है, काफ़ी लंबे समय से जो है आपका कोई प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज नहीं हुआ है, तो उसका सर्वे कैसे होगा। ये कुल छः प्रश्न है और ये छः प्रश्न के बारे में हम आपको बहुत विस्तार से जानकारी देने जा रहे हैं, तो आप वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। और आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर कर दीजिएगा। अब चलिए हम लोग चलते हैं पहला प्रश्न की तरफ। देखिए, पहला प्रश्न था कि मौखिक बंटवारा का कोई ज़मीन है, यदि आप लोग आपसी में मौखिक बंटवारा कर लिए हैं तो कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। आप लोग जितने व्यक्ति में मौखिक बंटवारा किए हैं, यदि आप दो भाई के बीच में मौखिक बंटवारा किए या तीन भाई के बीच में या चार भाई के बीच में, तो आप एक सादे पेपर पे बंटवारा नामा तैयार करके सभी जो व्यक्ति है, जैसे तीन भाई है या दो भाई है, वो सभी भाई नीचे में साइन कर देंगे और वही बंटवारा नामा के आधार पे जो है आप सर्वे का फॉर्म भर सकते हैं। तो कैसे सर्वे का आप फॉर्म भरेंगे इस विषय पर भी हम पहले वीडियो बना के अपलोड किए हुए हैं, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो को जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ बंटवारा नामा कैसे तैयार किया जाता है, आप सादे पेपर पे भी बंटवारा नामा तैयार करके यदि आप सर्वे का फॉर्म भर देंगे तो जैसे सर्वे होगा तो आप जितना फरीक है, यदि मान लेते हैं आप तीन भाई है और तीनों भाई जो है आप आपस में मौखिक बंटवारा किए हुए हैं, तो तीनों भाई के नाम से जो है खाता खुल जाएगा, सर्वे हो जाएगा और आप लोग के तीनों भाई के नाम से खतियान तैयार हो जाएगा, आगे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अब चलिए हम लोग दूसरा प्रश्न पे चलते हैं। यदि आपका कोई पिताजी या फिर दादा या फिर परदादा के नाम का कोई ज़मीन है और आप लोग के कब्जे में वो ज़मीन है, आप लोग जोत रहे हैं, तो ऐसे स्थिति में क्या होगा? देखिए, यदि दादा या पिता या फिर परदादा के नाम से कोई ज़मीन है और अब वो जीवित नहीं है, तो ऐसे स्थिति में आप लोग जितना भाई के बीच में वो प्रॉपर्टी को बांटे हैं, जितना भी उत्तराधिकार के बीच में वो प्रॉपर्टी को बांटा गया है, तो जिसके नाम से वो प्रॉपर्टी था पहले आपको वो चीज़ फाइंड करना होगा। जैसे मान लीजिए आपका कोई दादा के नाम से ज़मीन है और वो आप लोग जो है आपसी बंटवारा कर लिए हैं, तो ऐसे स्थिति में आपको एक वंशावली जरूरी है। आप एक वंशावली बना लेंगे। अब वंशावली कैसे बनेगा इस विषय पर भी हम एक डिटेल वीडियो बना के पहले अपलोड किए हुए हैं, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। और वंशावली बनाने के लिए आपको कहीं भी भागदौड़ करने का आवश्यकता नहीं है, आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होगा। आप सादे पेपर पे वंशावली बना के जितना फरीक है वो सभी फरीक नीचे में साइन कर देंगे, तो आप सर्वे का फॉर्म भर देंगे, आपका जो भी ज़मीन है उसका सर्वे हो जाएगा और सभी फरीक के नाम से जो है नया खतियान तैयार हो जाएगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि कोई झगड़ा वाला ज़मीन है, तो आपको सबसे पहले ये चीज़ देखना होगा कि आखिर झगड़ा किस बात का लेके है। हालांकि ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी लंबा इसका आंसर हो सकता है, तो आपको सबसे पहले ये फाइंड करना होगा कि झगड़ा आखिर किस टाइप का है। मान लीजिए यदि कोई व्यक्ति आपको कोई प्रॉपर्टी रजिस्ट्री किया है, आपने प्रॉपर्टी खरीद लिया और वही ओनर आपको लिखने के बाद, आपको रजिस्ट्री करने के बाद वही प्रॉपर्टी कोई दूसरा व्यक्ति को फिर रजिस्ट्री कर दिया है, तो यहाँ पे एक ही प्रॉपर्टी का दो ओनर हो गया है। तो जो पहला रजिस्ट्री किया गया है वही रजिस्ट्री मान्य होगा, जो सेकेंड वाला रजिस्ट्री है वो मान्य बिल्कुल भी नहीं होगा। और इसी प्रकार का यदि कोई लंबा झगड़ा चल रहा है तो ऐसी स्थिति में आपको कोर्ट में केस फाइल कर देना चाहिए। कैसे केस फाइल करेंगे कोर्ट में, इस विषय पर भी हम पहले वीडियो बना के अपलोड किए हैं, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। तो जैसे आप कोर्ट में केस फाइल करेंगे तो जो भी सर्वे का फॉर्म भरा जाएगा तो वहाँ पर आपको सिर्फ केस नंबर का उल्लेख कर देना है कि ये ज़मीन विवादित है। तो ऐसी स्थिति में न तो खतियान आपके नाम से खुलेगा और न ही वो नया ओनर के नाम से खतियान खुलेगा जो व्यक्ति उस ज़मीन पे अपना दावा कर रहा है। ठीक है, तो कोर्ट का जो जजमेंट होगा वही सर्वोपरि यहाँ पे माना जाएगा। हालांकि यदि कोई छोटा मोटा विवाद है कोई प्रॉपर्टी पर, तो आपको पंचायत स्तर से ही उस विवाद को समाधान करने का प्रयास करना चाहिए। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, यदि कोई प्रॉपर्टी का कागजात ही नहीं है तो ऐसी स्थिति में सर्वे कैसे होगा। आपको बता दें, सर्वे के लिए कागजात बहुत ज़रूरी है। जब तक आपका प्रॉपर्टी का कोई कागजात नहीं होगा तब तक आप ये साबित ही नहीं कर पाएंगे कि वो आपका प्रॉपर्टी है। हालांकि मौखिक कहने से तो नहीं होगा, ये चीज़ आप भी समझ रहे हैं। तो इसलिए जो है आपको प्रॉपर्टी का कागजात फाइंड करना है। आपको ये चीज़ सबसे पहले देखना है कि वो प्रॉपर्टी आपको कैसे मिला, वसीयत से मिला है या फिर कोई पुश्तैनी प्रॉपर्टी है या फिर दानपत्र से प्राप्त हुआ है, आखिर कैसे प्राप्त हुआ है, या फिर खतियानी है। यदि खतियानी कोई प्रॉपर्टी है और उसका कागजात गुम हो गया है, खो गया है, तो ऐसी स्थिति में आपको सबसे पहले खतियान निकाल लेना है। या फिर आप रजिस्ट्री से प्राप्त किए हैं और काफ़ी लंबे समय से जो है मतलब कागजात खोया हुआ है, तो ऐसी स्थिति में भी अभिलेखागार में सर्च करवा के उसका पुराना से पुराना डॉक्यूमेंट जो है आप निकाल सकते हैं। या फिर अभी ऑनलाइन भी उपलब्ध हो गया है, जितना रैयत है वो सभी रैयत यदि अपना प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट खोजने लगेगा ऑनलाइन, तो वहाँ पे 70 से 80 परसेंट रैयत का प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट ऑनलाइन मिलेगा ही नहीं। बहुत कम व्यक्ति का जो है प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट को ऑनलाइन अपडेट किया गया है। तो आप पहले ऑनलाइन सर्च कर लेंगे, यदि आपको ऑनलाइन नहीं मिल रहा है ऐसे स्थिति में आप ऑफलाइन जो है उसे निकलवा सकते हैं। कैसे ऑफलाइन निकाला जाएगा तो इस विषय पर प्रॉपर वीडियो मेरा चैनल पे पहले से अपलोड है, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो को जाके देख सकते हैं। अगला प्रश्न था, यदि आपका कोई प्रॉपर्टी का खाता संख्या गलती है, खसरा संख्या गलती है, या फिर नाम में कोई गलती है, या प्लॉट नंबर गलती है, या फिर इसी प्रकार का कोई और गलती है जिसको सुधार करने का आवश्यकता है, तो आपको पहले सुधार कर लेना है, उसके बाद जो है सर्वे का फॉर्म भरना है। मान लीजिए यदि आपका केवाला में खाता संख्या गलती है, ऐसी स्थिति में यदि आप गलत खाता के आधार पे सर्वे का फॉर्म भर देंगे तो ऐसी स्थिति में आपको काफ़ी दिक्कत हो सकता है। तो आपको ये ध्यान देना है कि आपको पहले सुधार करवाना है, जो भी डॉक्यूमेंट में जो भी त्रुटि है उसको आपको पहले सुधार करवाना है, उसके बाद ही आपको सर्वे का फॉर्म भरना है। तो आप सुधार दो तरीका से करवा सकते हैं। पहले जो है आपको ऑफलाइन सुधार करवाना पड़ता था, जो कुछ जो है लंबा प्रोसेस हो जाता था, लेकिन अभी वर्तमान में जो है ऑनलाइन भी सुधार का प्रक्रिया को स्टार्ट कर दिया गया है। इस टॉपिक पर मैं एक सप्ताह पहले ही वीडियो बनाया हुआ है कि आप ऑनलाइन कैसे सुधार करवा सकते हैं अपना केवाला को, या फिर ज़मीन का कोई भी कागजात है उसमें यदि खाता संख्या, खसरा संख्या, नाम, प्लॉट कुछ भी यदि गलती है तो उसको अब आप ऑनलाइन घर बैठे सुधार करवा सकते हैं और आपको एक भी रुपया खर्च नहीं होगा। आप जो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सुधार करवा सकते हैं। ठीक है, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस Website से जो है ये ऑनलाइन सुधार का आवेदन किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि कोई व्यक्ति का ज़मीन का दाखिल खारिज नहीं हुआ है, यानी कि मोटेशन नहीं हुआ है, तो उसका सर्वे कैसे होगा। तो देखिए, यदि आपका कोई प्रॉपर्टी का दाखिल खारिज नहीं हुआ है तो ऐसी स्थिति में आपको परेशान होने का बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। यदि आप चाहते हैं दाखिल खारिज करवाना तो ऐसी स्थिति में आप ऑनलाइन दाखिल खारिज का आवेदन कर सकते हैं और जैसे दाखिल खारिज हो जाएगा तो आप लगान रसीद भी निर्गत करवा सकते हैं। यदि आपका दाखिल खारिज नहीं हो रहा है तो भी आपका जो है प्रॉपर्टी का सर्वे हो जाएगा, आप ही के नाम से खाता खुलेगा और जैसे सर्वे हो जाएगा तो आप ही के नाम से जो है खतियान भी तैयार हो जाएगा। तो दाखिल खारिज यहाँ पर बहुत बड़ा मायने नहीं रखता है। लेकिन यदि दाखिल खारिज कोई प्रॉपर्टी का नहीं है तो उसका कागजात आपके पास होना जरूरी है। जैसे मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी आपने परचेज किया है तो ऐसी स्थिति में जो है उसका केवाला आपके पास होना चाहिए, या फिर कोई प्रॉपर्टी आपको गिफ्ट में मिला है तो वहाँ पे गिफ्ट डीड होना चाहिए, या फिर कोई प्रॉपर्टी आपको वसीयत में मिला है तो वसीयतनामा होना चाहिए। यानी कि प्रॉपर्टी आपको हासिल कैसे हुआ है ये कागजात होना बहुत ज़रूरी है। यदि आप ये कागजात नहीं दिखा सकते हैं तो ऐसी स्थिति में आप मुसीबत में फंस सकते हैं। तो आपको सबसे पहले कागजात तैयार करवा लेना है। कोई भी प्रॉपर्टी है यदि आपके पास कागजात तैयार है तो ऐसी स्थिति में आपको परेशान होने का बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है।
जो भी मतलब गलती है प्रॉपर्टी का कागजात में, ठीक है, वो भी आप सुधार करवा सकते हैं, या फिर कागजात खो गया है वो सब निकालना बहुत आसान है। आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे, ठीक है, तो ईजिली जो है कागजात, कोई कितनों पुराना कागजात क्यों ना हो, बहुत ईजिली आप निकाल सकते हैं। मैंने जितना प्रश्न इस वीडियो में लिया है, ये प्रश्न के बारे में सबसे ज़्यादा कमेंट हमको आ रहा था, तो वही सभी प्रश्न को जो है आज शॉर्टलिस्ट करके हम बताने का प्रयास किया है। और ये सभी टॉपिक पर जो है हम प्रॉपर वीडियो भी पहले से बना के अपलोड किए हुए हैं, तो आप एक बार मेरा चैनल पे जाके मेरा प्रीवियस वीडियो देख लेंगे तो ऐसी स्थिति में आपके पास कोई भी कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, आपका सभी डाउट क्लियर हो जाएगा। फिर भी यदि आपको वीडियो से संबंधित कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।